Hello friends, welcome to my channel cooking with Riddhima. आज मैं आपके लिए ब्रेड पकोड़ा लेकर आई हूँ। ये बहुत ही क्रिस्पी रहता है और सॉफ्ट भी रहता है। दोनों चीज़ें ही बहुत, ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा टाइट हो जाता है और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रहता। हमें पतले पतला बनाना है। बहुत ज़्यादा मोटे मोटे क्या है, उन पर बहुत ज़्यादा बेसन हो जाता है तो वो अच्छा नहीं लगता है खाने में, सारा बेसन बेसन ही लगता है। अब हम क्या करेंगे, एक छोटी कटोरी हमने बेसन लिया है। अब हम इसमें दो छोटे चमचे क्या करेंगे, सूजी ऐड करेंगे। इसको मिक्स कर लेंगे। उसके बाद थोड़ा सा हींग ऐड करेंगे, एक छोटी चम्मच के अराउंड नमक ऐड करेंगे, एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और ये मैंने बारीक चॉप कर लिया था हरा धनिया, उसे भी इसी में ऐड कर लेंगे। इसके बाद दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च और थोड़ा सा करी पत्ता, आठ से दस लीव करी पत्ते की ऐड करेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमने क्या है, एक प्याज ली है, इसको छील लेंगे। छीलने के बाद हमें इसे बारीक बारीक चॉप करना है। अब हम इसे क्या करेंगे, दो हिस्से में डिवाइड करके इस तरीके से पीसेस कर लेंगे। उससे क्या है, ये बारीक बारीक कट जाएगी। आप चाहें तो चॉपर में भी कर सकते हैं, आपकी मर्जी है। मैं जल्दी जल्दी काट लेती हूँ तो मुझे चॉपर में काटने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, तो मैं इसीलिए इस तरीके से चॉप कर लेती हूँ। सारे प्याज को मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है। अब इसे भी मैं बेसन वाले बाउल में ही ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। इसके बाद उसे मिक्स करेंगे पहले। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा पानी लेंगे और पानी को एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके डालना है। हमें इसे ना तो बहुत ज़्यादा टाइट रखना है और ना ही बहुत ज़्यादा पतला रखना है। पतले से क्या होगा, अगर ज़्यादा पतला हो जाएगा तो क्या है, वो बिक ज़्यादा बिखरेगा और बहुत ज़्यादा टाइट हो जाएगा तो वो उससे क्या है, ब्रेड पकौड़े बहुत मोटे मोटे हो जाते हैं तो वो अच्छे नहीं लगते हैं। इसीलिए ब्रेड पकौड़ा पतला रहे, सॉफ्ट भी रहे और क्रिस्पी भी हो जाए, ये तीनों चीज़ें ऐसे ही होंगी। इस तरीके से हमें अपने कुछ कंसिस्टेंसी कुछ इस तरीके से रखनी है अपने पेस्ट की। ये देखिए हमारा पेस्ट रेडी है। आप चाहे तो थोड़ा सा और हल्का सा थिक भी कर सकते हैं इसे अगर चाहें तो। अब हम एक कढ़ाई में तेल गरम किया है हमने, मैं सरसों का तेल ले, ले रही हूँ, आप रिफाइंड भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम क्या लेंगे, अब हम ब्रेड लेंगे। ये ले मैंने छः से सात ब्रेड निकाल ली हैं। अब हम क्या करेंगे, दो ब्रेड एक साथ लेंगे और उन्हें बीच में से स्क्वायर शेप में काट लेंगे। इसी तरीके से हम सारी ब्रेड के पीसेस को काट कर रख लेंगे। उससे क्या है, हमें फिर बाद में बनाने में प्रॉब्लम नहीं होगी। हम उठाएंगे और तुरंत के तुरंत बना लेंगे। दो दो ब्रेड को आप एक साथ भी कर सकते हैं, लेकिन उससे इक्वल शेप नहीं आती है। इसीलिए हम दो दो ब्रेड को एक साथ करेंगे और पेस्ट में डुबोएंगे और डुबोकर हम इस तरीके से, या तो आप चमचे से भी डाल सकते हैं, मैं चमचे से डाल रही हूँ, आप चाहें तो हाथ से भी डाल सकते हैं।
इसी तरीके से हम इन्हें पहले एक साइड से भून लेंगे और फिर इन्हें धीरे धीरे पलटेंगे। हमें बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है इन्हें। बहुत ज़्यादा डार्क करेंगे तो वो थोड़ा सा हल्का सा ठंडा होता है तो उसके बाद ये टाइट हो जाता है। वीडियो पसंद आती है तो लाइक, शेयर एंड कमेंट करना मत भूलिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा ताकि मैं इसी तरीके की और वीडियो आपके लिए लेकर आती रहूँ। अब इसे गर्मा गर्म हरी चटनी और सॉस के साथ गर्मा गर्म सर्व करें। ये देखिए कितने सॉफ्ट भी हैं और अब मैं आपको क्रिस्पी भी दिखाती हूँ। ये देखिए क्रिस्पी भी हैं। अब दोनों चीज़ें एक साथ हैं और देखने में भी कितने अच्छे लग रहे हैं। खाने में तो इनका जवाब ही नहीं है। एक बार ज़रूर मेरे तरीके से ट्राई कीजिएगा और अपनी फैमिली को खिल खिलाइएगा और कमेंट में लिख कर ज़रूर बताइएगा कि आपकी फैमिली को ये खाने में कैसा लगा। कमेंट में ज़रूर लिखिएगा और आप भी बताइएगा कि आपको कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।